इस देश की आज़ादी की लड़ाई में अगर महत्वपूर्ण भूमिका किसी की रही तो युवाओं की रही। आने वाले 2024 के आम लोकसभा चुनाव में 4 जून को जब मतगणना का रिजल्ट सामने आएगा तो देश के नौजवानों का रिजल्ट भी कांग्रेस और मौजूदा विपक्ष को मिल जाएगा। कांग्रेस पार्टी के शासन में रोज भ्रष्टाचार का एक चिट्ठा निकलता था। देश का नौजवान हर कालखंड में भारत माता के वैभव को बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहा है और आज भी प्रयास कर रहा है।
देश भर में लोकसभा चुनाव हो रहे हैं और सभी राजनीतिक दल इस बात की चिंता जता रहे हैं कि उनका कंसर्न युवाओं को लेकर बहुत ज़्यादा है। इस वक्त हमारे साथ रोहित कुमार सिंह हैं, जो युवा चेतना के हैं, जो देश भर में सामाजिक संगठन चलाते हैं, जिनका उद्देश्य रहता है कि युवाओं को संगठित किया जाए, उन्हें सही दिशा दिशा पे लाया जाए और उनके लिए जो कुछ बेहतर हो सके सरकारों के साथ मिलकर समन्वय के साथ किया जाए। हमारे साथ रोहित जी रोहित जी, आप युवाओं को लेकर के देश भर में आंदोलन चलाते हैं, सामाजिक कार्यक्रम में रहते हैं, युवाओं युवाओं को आप प्रोत्साहित करते रहते हैं कि उनकी सामाजिक भागीदारिता बढ़नी चाहिए। अब जब लोकसभा चुनाव हो रहा है तो आपको लग रहा है कि युवा कहीं है मेन स्ट्रीम में या राजनीतिक दलों के लिए युवा उतना महत्व नहीं रखता है, सिर्फ एक वोट बैंक है?
देखिए, देश की आज़ादी का समय हो तब भी नौजवानों ने अपनी भूमिका का निर्वहन किया। गांधी जी के सत्याग्रह आंदोलन को देखिए, गरम दल को देखिए या महान क्रांतिकारियों को देखिए, इस देश की आज़ादी की लड़ाई में अगर महत्वपूर्ण भूमिका किसी की रही तो युवाओं की रही। देश आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद इस देश में एक दल का पूरा प्रभाव रहा। तीस सालों तक एक दल ने इस देश पर शासन किया। शासन के क्रम में भय, भूख और भ्रष्टाचार की आवाज बुलंद हो गई। देश में गरीबों को दबाया गया, नौजवानों के ऊपर परिवारवादी शक्तियों ने शासन का प्रयास किया, भ्रष्टाचार चरम पर गया। एक परिवार ने इस देश को अपने जूते की नोक पर रखने का प्रयास किया। तब इस देश के नौजवानों के मन में उत्तेजना आई और लोकनायक जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में हिंदुस्तान में संपूर्ण क्रांति के आंदोलन का उद्घोष हुआ और कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया। बाद के दिनों में आप देखिए, जब फिर से कांग्रेस पार्टी के समय में भ्रष्टाचार चरम पर गया, परिवारवाद की आवाज बुलंद हो गई, भय, भूख और भ्रष्टाचार का उद्घोष पूरे देश में हो रहा था, तो 2014 में माननीय नरेंद्र मोदी जी को देश के प्रधानमंत्री के पद पर सुशोभित करने में अगर किसी वर्ग की सबसे ज्यादा चिंता रही, किसी वर्ग का सबसे बड़ा योगदान रहा, तो वो नौजवानों का रहा। और नौजवानों ने आदरणीय प्रधानमंत्री जी के पक्ष में अपना समर्थन खुलकर दिया और राजे राजवाड़ों को, शहजादों को घर बैठाने का काम किया।
तो नौजवानों की भूमिका तो कभी भी भारत में कमतर करके नहीं आकी जा सकती है। देश का नौजवान हर कालखंड में भारत माता के वैभव को बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहा है और आज भी प्रयास कर रहा है।
नहीं, आपको लग रहा है कि जो राजनीतिक दलों की चिंता वही चिंता है जो युवाओं की है? बेरोजगारी का मुद्दा हो, शिक्षा में महंगीकरण हो गया है, महंगी शिक्षाएं हो गई हैं, तो युवाओं की जो बुनियादी समस्याएं हैं, क्या राजनीतिक दल इनको लेके कंसर्न है?
निश्चित रूप से देश के कई महत्वपूर्ण राजनीतिक दलों ने नौजवानों को सत्ता में रहते भ्रमित करने का षड्यंत्र रचा। सत्ता में नहीं रहते हुए भी वह लोग अपने संतानों के चिंता में देश के आम नौजवानों को अपना पित्थू बनाने का प्रयास कर रहे हैं। मैं सीधी बात कहूं तो कांग्रेस और मौजूदा विपक्ष के में बैठे राजनीतिक दलों ने देश के नौजवानों को ठगने का काम किया, दिग्भ्रमित करने का काम किया और अपनी अकर्मण्य संतानों को देश के ऊपर थोपने के लिए खेत में खुरपी चलाने वाले किसान और मजदूर के घर में पैदा होने वाले क्षमतावान नौजवानों के कॉस्ट पर अपने पुत्र और पुत्रियों को बढ़ाने का षड्यंत्र रचा, जिसको देश का नौजवान भली भांति समझ चुका है। और आने वाले 2024 के आम लोकसभा चुनाव में 4 जून को जब मतगणना का रिजल्ट सामने आएगा तो देश के नौजवानों का रिजल्ट भी कांग्रेस और मौजूदा विपक्ष को मिल जाएगा।
नहीं, तो आपको लग रहा है कौन सा वो मुद्दा है जो युवाओं के लिए सरकार ने कर दिया, पिछले दस साल में मोदी जी ने कर दिया और वो उससे युवा बड़ा प्रभावित हो गया है, युवाओं को बड़ा फायदा मिला है सीधे तौर पे, चाहे रोजगार की बात आप कर रहे हो, चाहे एंटरप्रेन्योरशिप की बात कर रहे हो, आपको क्या लगता है कि क्या वो माइलस्टोन है जिसने युवाओं के मन में वो चेतना जगा दी है?
देखिए, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योर के रूप में देश के नौजवानों को जितना प्रमोट देश की मौजूदा सरकार ने किया, प्रधानमंत्री मोदी जी का पूरा सोच देश के आम नौजवानों के लिए है। राजनीति में जिस प्रकार से सुचिता लाने का प्रयास माननीय प्रधानमंत्री ने किया, जिस प्रकार से देश के आम नौजवानों को लोकतांत्रिक संवैधानिक ढांचे में भी राजनीतिक तौर पर माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा प्रमोट किया गया, कहाँ कांग्रेस पार्टी और विपक्ष के दलों ने किया? प्रधानमंत्री मोदी के लिए जहां पूरा भारत उनका परिवार है, वहां कांग्रेस के लिए कौन है परिवार?
नहीं,
राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, रॉबर्ट वाड्रा, कोई तुलना है क्या?
नहीं,
उत्तर प्रदेश में जाइए तो एक परिवार, बिहार में जाइए तो लालू यादव का परिवार, तमिलनाडु में जाइए तो करुणानिधि जी का परिवार, हरियाणा में जाइए तो हुड्डा साहब का परिवार, जम्मू कश्मीर में जाइए तो मुफ्ती साहिबा और उधर अब्दुल्ला साहब। हो क्या रहा है? क्या इस देश में आम नौजवानों को देश में परिवार के रूप में आगे बढ़ने का हक नहीं है क्या?
जिन लोगों की बात नहीं, ठीक है सर, जिनकी जिनकी बात आप कर रहे हैं, तो नहीं, बीजेपी में बीजेपी में कोई परिवारवाद है कि नहीं?
इस देश में खेत में खुरपी चलाने वाले किसान और मजदूरों की संतानों का क्या होगा? आप बताइए, आप उत्तर प्रदेश से आते हैं, बाबा साहब अंबेडकर हैं?
बीजेपी में कोई परिवारवाद है कि नहीं?
देखिए, हम किसी दल विशेष पर बात नहीं कर रहे हैं और ना मैं ना ना मैं आपको मैं आपको मैं आपको मैं आपको स्पष्ट बता रहा हूँ ना, मैं आपको मैं आपको स्पष्ट बता रहा हूँ, देश के माननीय प्रधानमंत्री जी के पिताजी देश में प्रधानमंत्री थे क्या?
वो तो परिवारवाद की बात करी तो आप बीजेपी के, आप जिस तरह से बताया लेकर के उत्तर से दक्षिण तक, भाई बीजेपी के परिवारवाद को आप बताएं सर। ठीक है, बीजेपी में कहाँ है परिवारवाद?
देश के माननीय गृह मंत्री जी के पिताजी देश में गृह मंत्री थे क्या? नहीं ना थे।
अच्छा।
इस एजेंडे पर बात कीजिए अखिलेश भाई, आप देश के बड़े पत्रकार हैं और मैं भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस या किसी अन्य पार्टी का प्रवक्ता या कार्यकर्ता नहीं हूं।
ओहो,
मैं देश के, मैं मैं निष्पक्ष बात कर रहा हूं।
रोहित जी, जब आप बात कर रहे हैं निष्पक्ष होकर कह रहे हैं, तब आप तब आप उंगली उठाएंगे चिराग पासवान पे भी, तब आप उंगली उठाएंगे पंकज सिंह पे भी, तब आप उंगली उठाएंगे अनुराग सिंह पे भी।
मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे निश्चित, निश्चित रूप से निष्पक्ष होकर बात कर रहा हूं। चिराग पासवान को देखिए, माननीय रामविलास पासवान जी के साथ काम हमने किया। रामविलास जी आज दुनिया में नहीं है। लगातार चिराग जी ने बिहार में घूम घूम कर काम किया। आप अनुराग जी का नाम ले रहे हैं, अनुराग जी लगातार देश में पिछले 20-25 सालों से काम कर रहे हैं। और मैंने स्पष्ट तौर पर आपको कहा, I don't belong to any political party, I am not office bearer और worker of any political party, but I am talking about youth.
Tejashwi नहीं काम कर रहे हैं, तेजस्वी जी नहीं काम कर, हाँ।
अरे भाई तेजस्वी की बात कीजिए ना। तेजस्वी 2015 में विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं लालू यादव के पुत्र के रूप में, और जीत के आते हैं, सीधे डेप्यूटी सीएम का शपथ लेते हैं। क्या उस दल में अरे क्या काम किया, क्या काम किया?
अच्छा, उन्होंने काम नहीं किया। अच्छा।
स्टेडियम में पानी पिला रहे थे, स्टेडियम में पानी पिलाते पिलाते ना बॉलर बन पाए ना बैट्समैन बन पाए, सीधे राघोपुर चले गए लालू जी की कृपा से, एमएलए बने और डेप्यूटी सीएम बन गए।
ठीक है। अच्छा रोहित,
अब आप आइए देश के मूल एजेंडे पर हम बात करें।
हम्म,
देश का जो मूल एजेंडा है भ्रष्टाचार। कांग्रेस पार्टी के शासन में रोज भ्रष्टाचार का एक चिट्ठा निकलता था। देश की जनता जज कर रही है ना। आप एक जर्नलिस्ट हैं, मैं स्वयं आपको 20 साल से जानता हूं, आप 30 सालों से ज्यादा समय से पत्रकारिता में हैं। आप बताइए ना, देश में पिछले 10 साल से जो सरकार काम कर रही है, एक भ्रष्टाचार का पर्चा देश की जनता के सामने आया? कांग्रेस पार्टी में इतने बड़े बड़े वकील, इतने बड़े बड़े राजनेता, इतने बड़े बड़े इंटरनेशनल रिलेशंस रखने वाले लोग हैं, किसी ने एक पर्चा निकालने का आ, कोई कोई बता सकता है क्या?
ठीक है, ठीक है, नहीं नहीं, ये तो सही कह रहे हैं आप।
देश में कोई भ्रष्टाचार हुआ क्या?
ठीक है सर, ठीक रोहित जी,
मैं देश का आम नागरिक हूँ, मैं किसी पार्टी का कार्यकर्ता और नेता नहीं हूँ, लेकिन मुझे गर्व हो रहा है कि आज देश में एक ऐसी सरकार है जहां भ्रष्टाचार का कोई दाग नहीं है।
अच्छा मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ठीक है, अच्छा रोहित जी,
आज चाइना और अमेरिका जब जी ट्वेंटी का समिट हो रहा था, राजघाट पर जब मोदी जी बापू की समाधि पर चल रहे थे, तो अमेरिका और चाइना के राष्ट्राध्यक्ष, चाइना के राष्ट्राध्यक्ष तो नहीं आए थे, लेकिन अमेरिका के राष्ट्राध्यक्ष देश और दुनिया के कई राष्ट्राध्यक्षों के साथ मोदी जी के पीछे चल रहे थे। लगा कि भारत भाग्य विधाता फिर से खड़ा हो उठा है।
ठीक है, भ्रष्टाचार की बात आप कर रहे हैं तो आपको लग रहा है भ्रष्टाचार अब खत्म हो गया है?
निश्चित रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश प्रगति के पथ पर बढ़ चुका है।
ठीक है, जिन लोगों, ठीक है,
देश दुनिया के टॉप पांच छह इकोनॉमी में खड़ा हो चुका है। आज भारत दूसरे देशों को मदद करने की स्थिति में है।
ठीक है, ठीक है,
कोविड में जहां लोग कटोरा लेके घूम रहे थे, भारत ने दूसरे देशों को क्या क्या मदद नहीं किया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा चले,
आप मानते हैं ना इस बात को? देखिए, एक आम नागरिक है, कैमरा घुमा लीजिए आप, आम नागरिक की आवाज आ रही है।
हम्म, नहीं नहीं, हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। ओह, ऐसा क्या चमत्कार कर दिया है, किसका क्या चमत्कार कर दिया है?
425 पार। इसका मूल मामला आपको बता दूं, देश आज गर्व के साथ खड़ा हो उठा है।
देश के मूल आत्मा भगवान राम है ना। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के अस्तित्व पर सवाल उठाने वाले लोगों को देश की जनता बर्दाश्त करेगी? 500 साल से ज्यादा समय तक राम की जन्मभूमि अयोध्या में राम जी का घर नहीं था, टेंट के नीचे राम जी रह रहे थे। राहुल गांधी, कांग्रेस पार्टी, कपिल सिब्बल जैसे लोग भगवान राम के अस्तित्व पर सवाल उठा रहे थे और माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भगवान राम का भव्य मंदिर बन गया।
अरे दो चीजें हैं रोहित जी, न न किसी के सवाल उठाने से, न किसी के सवाल उठाने से भगवान राम का अस्तित्व खत्म होता है, न किसी के प्राण प्रतिष्ठा कर देने से उनका सम्मान बढ़ता है।
आज पूरी दुनिया, आज पूरी दुनिया
वो आपकी अपनी व्यक्तिगत विचारधारा होती है।
ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। आप जो बोल रहे हैं मैं इसको कंट्राडिक्ट करता हूं। लगता है आप भी आजकल अर्बन नक्सल से प्रभावित हो गए हैं। मुझे इस बात का संशय हो रहा है। आप देश के बड़े पत्रकार हैं, राम के मंदिर बनने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अरे यही बात तो कांग्रेस पार्टी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट में कहा, देश के मंचों पर कहा। राम हमारे भगवान राम हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम, आदर्शवादी राजा, भारतीय संस्कृति और सभ्यता के सबसे बड़े संवाहक, उनका मंदिर नहीं बनेगा तो किसका बनेगा? लाहौर में रहने वाले लोगों का मंदिर बनेगा हिंदुस्तान में?
नहीं ठीक है, आपको लगता है राम मंदिर, राम मंदिर रोहित जी माइलस्टोन है?
मैं आपको बता दूं, राम जी का मंदिर बना, देश के नौजवानों को सम्मान मिला, देश के नौजवानों को रोजगार मिला, देश का नौजवान स्वावलंबी हो रहा है। देश में मैकॉले ने जो एजुकेशन पॉलिसी इंप्लीमेंट किया, हमारे देश की संस्कृति और सभ्यता को वाइप आउट करने का षड्यंत्र रचा। देश की आजादी के बाद 50 सालों से अधिक समय तक कांग्रेस ने रूल किया। कभी कांग्रेस ने इस देश की एजुकेशन पॉलिसी को चेंज करने का प्रयास नहीं किया। औरंगजेब ने हमारे देश के सभी मठ मंदिरों को समाप्त करने का प्रयास किया, हमारी संस्कृति पर कुठाराघात किया। औरंगजेब के नाम पर आजादी के बाद नेहरू की सरकार ने सड़क का नाम कर दिया। मैं धन्यवाद देता हूं मोदी जी को कि मोदी जी ने कम से कम औरंगजेब के नाम को खत्म करके राष्ट्रवादी चिंतक, भारत माता के वीर सपूत अब्दुल कलाम साहब के नाम पे उस सड़क को किया। क्या देश की जनता विचार नहीं कर रही है? क्या देश की जनता विमर्श नहीं कर रही है?
आपको लगता सर, अच्छा रोहित जी, आपको लगता है यही सबसे बड़ा मुद्दा है, राम मंदिर, राष्ट्रवाद, सनातन?
देखिए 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 देखिए, क्यों नहीं मुद्दा है? गजनी और घोड़ी की संस्कृति भारत में चलेगी? औरंगजेब की परंपरा भारत में चलेगी? नहीं चलेगी। देश में सड़कों का जाल बन गया, देश में हर जिले में अच्छे अस्पताल बन गए, देश के लगभग हर राज्य में एम्स बन गया, देश के कई राज्यों में आईआईटी और आईआईएम मिल गया, देश के कई राज्य में सेंट्रल यूनिवर्सिटीज मिल गई। मैं अपने राज्य बिहार की बात करूं, कई सालों से सेंट्रल यूनिवर्सिटी की मांग हो रही थी। नीतीश कुमार जी ने सार्वजनिक रूप से कहा, बिहार के मुख्यमंत्री हैं, क्या कहा? कहा कि हमने कांग्रेस की सरकार में भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का डिमांड किया। कांग्रेस की सरकार के कान पर जू नहीं रेंगा। कांग्रेस की सरकारों में बिहार में पटना के अलावा एयरपोर्ट नहीं था। धन्यवाद देता हूं मोदी जी को, दरभंगा में उतना बड़ा एयरपोर्ट बना दिया, दरभंगा में एम्स बना दिया, पटना में एम्स पहले से बात चल रही थी और अच्छा हो गया। अब क्या चाहते हैं? देश के हर राज्य में एम्स बन रहा है, उत्तर प्रदेश में गोरखपुर में एम्स बन गया, देश के कई राज्यों में एम्स बन गया।
देश में कई राज्यों में आईआईटी और आईआईएम खुल गए, देश के नौजवानों को रोजगार मिल रहा है, देश का नौजवान मुख्य धारा से आ गया। कश्मीर की घाटी में रहने वाला गरीब नौजवान आज समाज की मुख्य धारा से जुड़ गया। कश्मीर को स्वर्ग बनाने का दावा करने वाले लोगों ने कश्मीर को पीछे ले जाने का काम किया। धारा 370 हटने के बाद कश्मीर स्वर्ग बन गया।
अच्छा। अब तो अच्छा रोहित जी, तब अब फिर क्या?
आज पूरी दुनिया कश्मीर आ रही है। श्रेय किसको जाता है? मोदी जी को जाता है।
ओहो, तब तो कुछ बचा ही नहीं, तब क्या करेंगे प्रधानमंत्री बन के?
हैं? क्या करेंगे? चाइना और अमेरिका को पीछे करेंगे। चाइना और अमेरिका भारत से कर्जा लेगा, भारत की अर्थव्यवस्था नंबर एक पर जाएगी। भारत में विदेशों के लोग आकर के भारत से रोजगार मांगेंगे। दो का भारत इतना समृद्ध होगा कि भारत विश्व गुरु बनेगा। वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा पूरी दुनिया स्वीकार करेगी। इन बातों को मूर्त रूप देने के लिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को लगातार सत्ता में रहना है और देश की जनता लगातार प्रधानमंत्री जी को सत्ता में रखेगी। बाबा साहब अंबेडकर के विचारों को आत्मसात कराना है। देश की जनता के साथ जो ठगी, जो छल, जो प्रपंच, जो गलत कार्य कांग्रेस और पूर्व की सरकारों ने किया, उससे मुक्ति दिलाना है। खेत में खुरपी चलाने वाले किसान और मजदूर की संतानों को समाज के मुख्यधारा से लाना है। इन तमाम चीजों को मूर्त रूप देने के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी को 24 में बड़े मैंडेट के साथ देश का आम नौजवान, आम नागरिक सत्ता में लाने जा रहा है।
ठीक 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 सर, ठीक है। तो आपने देखा रोहित सिंह बता रहे थे कि किस तरह से युवा उत्तेजित है, युवा चाहता है कि एक बार फिर प्रधानमंत्री उसके मुद्दे पे चूंकि काम कर रहे हैं, देश को मुझसे गुरु बनाना है और ये तमाम मुद्दे हैं। अब देखना ये होगा कि क्या ये वोट बैंक में तब्दील हो पाते हैं, जनता के बीच में असर कर पाते हैं। लेकिन इन्हें उम्मीद यही है क्योंकि देश भर के युवाओं के बीच में काम करते हैं तो इन्हें निश्चित तौर पे उसका अनुभव होगा और इसीलिए शायद ये बात कर रहे हैं। कैमरामैन वालिद के साथ अखिलेश मिश्र, Jantantra tv, दिल्ली।
इस देश की आजादी की लड़ाई में अगर महत्वपूर्ण भूमिका किसी की रही तो युवाओं की रही। आने वाले 2024 के आम लोकसभा चुनाव में 4 जून को जब मतगणना का रिजल्ट सामने आएगा तो देश के नौजवानों का रिजल्ट भी कांग्रेस और मौजूदा विपक्ष को मिल जाएगा। कांग्रेस पार्टी के शासन में रोज भ्रष्टाचार का एक चिट्ठा निकलता था। देश का नौजवान हर कालखंड में भारत माता के वैभव को बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहा है और आज भी प्रयास कर रहा है।